गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हमारा उम्मीद है कि आप सब सभी ठीक होंगे। और हमने लगभग क्लास करते हुए हमारा class number four, lecture number four है, जो कि हम पीछे पढ़ चुके हैं। जो आप लोग वीडियो देखे होंगे कि उसमें राज्य पढ़ा पढ़ाया जा चुका है, शासन के अंग पढ़ाए जा चुके हैं और विधि के प्रकार पढ़ाए जा चुके हैं। तो उस वीडियो को हम देखते हुए हम तो पता होगा कि हम लोग क्लास पढ़ा रहे हैं अभी बेसिक लेवल ऑफ Polity, राज्य व्यवस्था का परिचय। मतलब कि मतलब कि हम लोग इंट्रोडक्शन दे रहे हैं Polity का जो है, अभी हम लोग इंट्रोडक्शन चल रहा है, हम लोग परिचय जान रहे हैं कि Polity में क्या क्या कौन कौन से अंग होते हैं, शासन के कौन कौन से प्रकार होते हैं, विधि के। तब जाके हम धीरे धीरे हम अपने अनुच्छेद की ओर कौन कौन सी अधिकार हैं, कौन कौन से कर्तव्य उधर हम बढ़ेंगे। कल हम लोग जैसे कि हम पढ़े थे, हम लोग शासन के अंग कौन कौन शासन के अंग होते हैं, जैसे कि हम बताए थे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका का काम है कि विधि बनाना, न्याय न्यायपालिका काम है कि विधि का चाहे कानून का अच्छी तरह से संचालन करना, और उसी उसके बाद अगर न्यायपालिका काम है कि उसे किसी व्यक्ति को न्याय प्रदान कराना, प्रदान कराना। अब देखते हैं हम आगे कि आज हम लोग टॉपिक है शासन प्रणालियों के अंग, टाइप ऑफ governmentsystem. मतलब कि क्या होता है कि हम पहले ही बता चुके हैं कि चाहे मानव शास्त्रियों ने, अनेक इतिहास इतिहासकारों ने और मानव शास्त्रियों ने प्राचीन से प्राचीन समाजों का अध्ययन करने के बाद देखा कि चाहे कोई भी समाज हो उसमें किसी न किसी प्रकार की नियम, चाहे राजतंत्र हो, चाहे प्रजातंत्र हो, चाहे कुलीन तंत्र हो, चाहे धर्मतंत्र हो, किसी न किसी प्रकार का नियम वहाँ पर काम करती है। तो वहीं उसी के आधार पर हम लोगों ने आज आज प्राचीन से चलती आ रही और आधुनिक समय में चलती आ रही शासन प्रणालियों के प्रकार देखेंगे। तो प्रकार हम लोग ऐसे चार आधार हैं। पहला आधार क्या था, क्या है हम लोगों का, शासन शासन समूह में शामिल व्यक्तियों की संख्या के आधार पर, कि जो शासन का जो समूह है, जितने लोग मिलकर किसी समाज को, किसी देश को, किसी राज्य को संचालित करते हैं, जो समाज का सम, जो संचालित करने वाले लोगों का समूह है, उनके आधार पर कौन-कौन से शासन के प्रकार होते हैं। तो उनका पहला था, हम लोग देखते हैं, पहला है राजतंत्र है या तानाशाही, जिसे हम मोनार्की या डिक्टेटरशिप कहते हैं, और दूसरा अल्पतंत्र या गुटतंत्र, और तीसरा लोकतंत्र है, जो अभी प्रेजेंट टाइम अधिक से अधिक देशों में चल रहा है। और दूसरी आधार है शासन की वैधता के स्रोत के आधार पर, जैसे हम कहते हैं धर्म के, मतलब कि उसके स्रोत क्या क्या से हैं। जैसे कि किसी भी देश के किसी का कोई निश्चित संविधान है, संविधान के अनुसार चलता है, कोई देश धर्म ग्रंथ के आधार पर चलता है। जैसे कि अगर हम लोग कहें तो हम जिस आधार पर किसी व्यक्ति के लिए, किसी समाज के लिए किसी धार्मिक पुस्तक ही, जैसे किसी समाज के लिए, किसी देश या किसी राष्ट्र के कानून संविधान के लिए क्या होता है कि किसी के लिए धर्म का बुक प्रधान होता है तो किसी लिए उसका, उसके समाज के, उसके राज्य के कानून के बुक प्रधान होते हैं। तो उसी के आधार पर, वैधता के आधार पर कौन कौन स्रोत हैं, तो किसी में होता है कि धर्मतंत्र होते हैं, कोई राजतंत्र होता है, कोई कुलीन तंत्र होता है और लोकतंत्र होता है। और हम अब तीसरा आधार देखेंगे हम लोग शासन प्रणाली के संविधान सम्मत होने के आधार पर। मतलब कि हम लोग ये देखते हैं कि अगर कोई समाज है या कोई राज्य है, उस, उस समाज और उस राज्य में, उस देश में कौन कौन से उस संविधानवाद प्रक्रिया चल रहा है या गैर संविधानवाद है। मतलब कि उस संविधान का जो संविधान उसकी जो, जो, जो कानून का जो उस कानून की प्रक्रिया है, जो लोगों के द्वारा विधि बनाने, विधि का संचालन और उसका न्याय देने की प्रक्रिया है, वो क्या एक संवैधानिक है या गैर संवैधानिक है। और तीसरा है शासन प्रणाली के व्यवहारिक मूल्यांकन के आधार पर। अगर हम उसके मूल्यांकन करें तो मूल्यांकन मतलब क्या होता है कि जैसे कि हम किसी के अनुसार देखते हैं कि हम शासन प्रणाली मूल्यांकन करते हैं तो क्या होता है, जनसंख्या के आधार पर मूल्यांकन करेंगे हम लोग, कितने लोगों की जनसंख्या है उस आधार पर हमने क्या करिए, अधिक से अधिक लोगों को हम mobocracy भीड़तंत्र कहते हैं, जिसे कम से कम जिसे औसत तंत्र कहते हैं। जिस, जिस, जिस कानून के भी भाग, कानून में भाग लेने वाले व्यक्तियों की जनसंख्या अगर सिर्फ धनी से धनी लोगों की होती है तो उसे हम धनतंत्र कहते हैं। और जिस शासन व्यवस्था में निरंकुशता, जो शासन चलाता हो, जिस पर किसी प्रकार का अंकुश न लगाया जा सकता हो, उसे हम निरंकुश तंत्र कहते हैं। और तीसरा गुणतंत्र और योग्यता तंत्र। जैसे कि हमने कल पढ़ा था कि एक एक होते हैं अस्थायी कार्यपालिका, एक, एक अस्थायी कार्यपालिका। उसी तरह से जैसे कि ब्यूरोक्रेसी वाले में देखे थे हम लोग मेरिटोक्रेसी, तो क्या होता है कि एक गुणों के आधार पर इन लोगों का पद का आवंटन किया जाता है। अब जैसे वृत्तंत्र, वृत्तंत्र हुआ कि जैसे हम लोग देख सकते हैं, कहा जाता है एक समाज में वृद्ध के आधार पर जैसे उम्र के अनुसार व्यवहारिक में परिवर्तन आता है, तो जैसे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति कोई व्यक्ति पंद्रह वर्ष का, पंद्रह वर्ष या अठारह वर्ष या बीस वर्ष का कोई व्यक्ति नहीं बन जाएगा, उसके लिए एक निश्चित, निश्चित आयु निर्धारित की गई है, जिससे कि हम लोग देखते हैं। तो आगे इतना तो समझ में आया। देखिए तो हम लोग राजतंत्र, यह समझ में आया कि राजतंत्र किसे कहते हैं। अब एक यहाँ पर देखते हैं हम लोग राजतंत्र किसे कहते हैं। कि राजतंत्र कहने का मतलब यह है हमारा कि शक्ति किसी एक व्यक्ति के हाथ में निश्चित हो, वो चाहे विधायक शक्ति हो, चाहे कार्य कार्यपालिका शक्ति हो, चाहे न्यायिक शक्ति हो, सिर्फ एक व्यक्ति। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं, जैसे प्राचीन काल में देखें चाहे मध्यकाल में देखें तो व्यक्ति क्या थे, कुछ हम कुछ अगर इतिहास देखेंगे तो कुछ ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पर लोकतंत्र की लोकतंत्र की भावनाएं देखी जाती है, लेकिन उस कुछ अपवाद चीज़ों को हटा दें तो वहाँ पर क्या थी, राजतंत्र देखी जाती थी। और तानाशाही, तानाशाही जैसे, तो तानाशाही में देखा जाता है कि किसी एक व्यक्ति के हाथ में शक्ति होती है और अपने निर्णय को आक्रामकता दिखा दिखाई देता है कि किसी व्यक्ति को एक भावनाओं को न समझते हुए अपनी इच्छाओं को आक्रामकता की ओर दिखाई पड़ते हैं, तो उसे हम तानाशाही कहते हैं। अल्पतंत्र, दूसरी बात क्या है, दूसरा क्या है कि अल्पतंत्र और गुटतंत्र। अल्पतंत्र क्या हुआ, अल्पतंत्र उसे कहते हैं जो कि अल्प मतलब छोटे समूहों द्वारा, छोट, छोटे समूह द्वारा, अब उसकी जनसंख्या संख्या निश्चित नहीं की गई है, लम, छोटे समूहों द्वारा किसी भी समाज को संचालित किया जाता है उसे हम अल्पतंत्र कहते हैं। और दूसरी लोकतंत्र, तो ये तो लोकतंत्र जो अभी तीसरे हम बात कर रहे हैं लोकतंत्र, लोकतंत्र अभी फिलहाल से अधिक से अधिक देशों में संचालित है, जिसे हम लोगों का शासन कहते हैं, लोगों के द्वारा। तो इसको हम विस्तार से आगे जाकर पढ़ेंगे जब इस, और देखिए आगे धर्मतंत्र, धर्मतंत्र मीन्स होता है जैसे हम अभी देखें शासन के वैधता के स्रोत के आधार पर धर्मतंत्र इस कहते हैं जैसे कि धर्म के आधारित अगर कोई व्यक्ति पहले क्या था, अगर मान लें कि किसी किसी देशों में क्या होता है संविधान ना हो, जैसे कि हम लोग कहते हैं कि जैसे एक एग्जांपल ले सकते हैं, कल हम बताए थे ब्रिटेन, जैसे यूनाइटेड यूके कहते हैं, चाहे इंग्लैंड कहिए, चाहे ब्रिटेन कहिए, चाहे यूके कहिए, तो उस आधार पर हमने बताया था कि उसका जो संविधान है लिखित या अलिखित, जैसे कि हम लोग कहते हैं किसी का संविधान लिखित है अलिखित है, तो हम उसे एक अलिखित संविधान के रूप में रखते हैं, उस अलिखित संविधान के एग्जाम्पल के तौर पर रखते हैं, उस देश को रखते हैं। क्यों? क्या उसका संविधान लिखा हुआ नहीं है? उसका संविधान लिखा हुआ है, लेकिन उसका कारण यह है कि उसको निश्चित संस्था द्वारा, निश्चित एक समूह द्वारा एक निश्चित समय अवधि में निर्मित नहीं किया गया है, और उसका जो संविधान का जो संविधान प्रक्रिया में बिखरा बिखरापन हुआ है और उसे एक, एक, एक जगह पर संग्रहित और संचालित नहीं किया गया है। और दूसरी चीज़ देखें धर्मतंत्र हुआ, धर्मतंत्र इसीलिए कहता है कि कल उसका जो जैसे यूके का, जैसे ब्रिटेन का जो संविधान है वो एक परंपराओं द्वारा निर्मित संविधान है। दूसरा राजतंत्र, राजतंत्र तो पता है कि संपूर्ण शक्ति, चाहे विधायकी शक्ति हो चाहे कार्यपालिका शक्ति हो, विधायिका, कार्यपालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, न्यायपालिका, ये तीनों शक्तियां, ये तीनों शक्तियां किसमें सम्मिलित होती हैं? सिर्फ एक व्यक्ति के हाथ में, जो राजा होता है। तो हम जानते हैं कि आप लोग इतिहास पर जब इतिहास पढ़ा जिसमें बताया जाए कैसी प्रक्रिया, कौन कौन से कानून चलते थे, तो उसी तरह से हम देखेंगे कि उस राजा के हाथों में पूरी शक्तियां होती थी।
कुलीन तंत्र, कुलीन तंत्र हम उसे कहते हैं जैसे कि आज तो कुलीन तंत्र कहीं देखें, जैसे कि कुलीन तंत्र हम वहाँ पर कहते हैं जैसे कि किसी एक परिवार द्वारा, किसी एक उसी परिवार के लोग, उसी वंश के लोग क्या करेंगे, शासन चलाएंगे, उसी, तो उसे हम क्या कहते हैं, कुलीन तंत्र कहते हैं। और लोकतंत्र, लोकतंत्र तो समझते हैं क्या है, ये लोगों का शासन, लोकतंत्र मीन्स लोगों का शासन। यहाँ तक समझ में आया हम लोगों को? कोई दिक्कत? अगर कोई दिक्कत होती है तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दिया कीजिएगा। और दूसरी बात, शासन प्रणाली के संविधान सम्मत होने के आधार पर, जैसे हमने कहा कि संविधान और गैर संविधानवाद, एक हम एग्जाम्पल के तौर पर रखते हैं कि भारत, भारत एक देखा जाए कुछ, जैसे चीन बगल में हमारा पड़ोसी देश है, पाकिस्तान, म्यांमार जैसा वा-, बर्मा कहा जाता था, और श्रीलंका, तो ये सब हमारे पड़ोसी देश हैं। और अफगानिस्तान जो अभी हाल फिलहाल देखते हैं चर्चाओं में रहा, रहा था, तो अभी है भी जो फिलहाल में, तो एक भारत को कहा हम लोग कहते हैं एक सफल लोकतंत्र देश है। सफल लोकतंत्र देश कहने का तात्पर्य ये नहीं कि हम लोगों का कोई अभी तक सुलभ नहीं, उसकी प्रक्रिया होती है। जैसे कि हम लोग देखते हैं कि अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में भी अभी राजनीतिक उथल पुथल होती रहती है। श्रीलंका, श्रीलंका में देखें कि राजनीतिक उथल पुथल हुई। और चीन, चीन जो अप-, अपने आप को हमेशा एक लोकतंत्र के रूप में प्रभाव दिखाता है, लेकिन वो क्या है, वहाँ पर एक पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टी है। लेकिन लोकतंत्र में क्या होता है, वहाँ पर बहुत सारे पार्टियाँ हों और अपने अपने एक अधिकार हो, लोगों का, लोगों के द्वारा चुनने का अधिकार हो, वोट देने का अधिकार हो। तो वही चीज़ है कि भारत एक संविधानवाद, हम लोग मेन बात है कि एक जो भी जितने भी हम कानून पढ़ रहे हैं, जितने भी कोई शासन पढ़ रहे हैं, एक भारत के केंद्र में रखकर देखेंगे, क्योंकि भारत एक ऐसा देश है जहाँ विविधता को देखते हुए का-, बहुत एक सफल प्रक्रिया है। अमेरिका भी देख सक-, अमेरिका को देख लेंगे, अमेरिका भी क्योंकि अमेरिका इसलिए क्योंकि अमेरिका एक प्रथम लिखित संविधान बनाने वाला देश था। संविधानवाद उसे कहते हैं जिन जो देश संविधान के अनुसार प्रक्रिया, जो नियम के अनुसार, जो, जो कानून है, जिसका जो एक लिखित दस्तावेज संविधान है, उसके अनुसार संचालित होती है, उसे हम संविधानवाद कहते हैं। गैर संविधानवाद जैसे कि कहत-, कभी-कभी देखते हैं कहीं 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 क्या होता है कि सैनिक शासन आ जाता है, कहीं तानाशाही शासन आ जाता है, तो उस संविधान के अनुसार नहीं चलता है। वो सैनिक शासन का मतलब एक किसी समूह के, एक समूह के निश्चित व्यक्ति या तानाशाही प्रकार की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, जो कि एक संविधान के अनुसार, एक कानून के अनुसार, एक नियम के अनुसार वो समाज और देश संचालित नहीं हो पाता है। इसीलिए हम उस समाज को, उस देश को गैर संविधानवाद कहते हैं। भीड़ तंत्र, भीड़ तंत्र हम उसे कहते हैं भीड़ का व्यवहार जो होता है। जैसे कि हम लोग एक कहा जाता है कि लोकतंत्र, लोकतंत्र जो है लोगों का शासन न होकर एक भीड़तंत्र है। क्यों कहा जाता है लोकतंत्र? लोकतंत्र जैसे कहा जाता है कि लोकतंत्र, लोकतंत्र एक प्रकार का एक प्रकार से कहिएगा, एक प्रकार से भीड़ तंत्र की प्रकृति, भीड़ तंत्र लोकतंत्र में एक प्रकार से, चाहे लोकतंत्र में एक देख लीजिए, लोकतंत्र में एक प्रकार से भीड़ तंत्र देखने को मिलती है, भीड़ तंत्र देखने को, देखने को मिलती है, मिलती है। हम ये कह रहे हैं कि लोकतंत्र में एक प्रकार से भीड़तंत्र देखने को मिलती है। ये मेरा कहने का तात्पर्य क्यों है? मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि लोगों का जो शासन है, लोकतंत्र जो है, ये लोग मतलब कि क्या होता है कि एक व्यवहारिक सोच, यहाँ पर भीड़ का व्यवहार मतलब हुआ, भीड़ वह व्यवहार है विवेक, विवेक से नहीं भावनाओं से संचालित होती है। मतलब कि लोकतंत्र में क्या होता है कि जो विवेक से विवेक से न तय होकर एक क्या होता है कि भावनाओं से संचालित होती है। जैसे कि हम लोग देख सकते हैं जब भी प्रधानमंत्री का चुनाव हो, चाहे मुख्यमंत्री का चुनाव हो, चाहे पंचायत का चुनाव हो, हम लोग उससे विवेक से, अपने विवेक से नहीं सोचते हैं कि क्या कौन सी पार्टी अच्छी है, कौन से व्यक्ति अच्छा है, कौन से सरकार अच्छी है, तो कौन कौन से अपने, बस हम लोग देखते हैं कि भीड़ किस तरह, भीड़ किस रास्ते पर चल रही है, उस अनुसार समझना जो कि हमारा एक भीड़ तंत्र जो है हमारे सोचने की शक्ति को धीरे धीरे ख़त्म कर देती है। तो इसलिए कहा जाता है कि एक लोकतंत्र जो है, एक भीड़ तंत्र, लोकतंत्र में एक प्रकार से भीड़ तंत्र देखने की प्रक्रिया मिलती है। औसत तंत्र, औसत मतलब मतलब एक औसत मतलब भीड़ तंत्र का दूसरा भाग औसत तंत्र। धन तंत्र, धन तंत्र में क्या होता है कि अगर मान लीजिए जैसे कि हम लोग कहें कि <coughs> सॉरी सॉरी धन तंत्र, धन जैसे कि हम लोग कहते हैं कि जैसे हमारा हुआ विधानसभा, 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 विधानसभा में आता है विधानसभा, जैसे विधानसभा हुआ, चाहे लोकसभा हुआ, चाहे राज्यसभा हुआ, चाहे विधान परिषद, जैसे कि हम देखते हैं विधान परिषद, चाहे विधान परिषद हुआ, विधान परिषद हुआ, चाहे विधानसभा हुआ, विधानसभा हुआ, चाहे लोकसभा हुआ, चाहे चाहे राज्यसभा हो, चाहे राज्यसभा, कोई भी हम राज्य के स्तर पर देखें चाहे केंद्र के स्तर पर देखें, तो किसी भी को देखेंगे तो क्या होता है, कहा जाता है कि भारत का जो लोक, लोकतंत्र है, जो भारत की democracy है, एक धनतंत्र बनकर आ गई है। क्यों? कहने का तात्पर्य क्या है, अभी फिलहाल में क्वेश्चन एक, एक चर्चा में हाल फिलहाल 2020 में जब कोरोना काल, चाहे कोरोना काल में जो था उस समय चर्चाएं अधिक थी कि भारत का जो लोकतंत्र है, लोकत-, लोकतंत्र न होकर एक क्या हो गया है, एक धनतंत्र बनकर आ गया। धनतंत्र बनने कहने का तात्पर्य है कि एक उसमें जितने भी लोग उसमें चाहे सांसद हो, चाहे एमएलए हो, चाहे कोई व्यक्ति हो, उसमें अधिक से अधिक धनी से धनी लोग वहाँ, वहाँ पर सम्मिलित देखते हैं। और जो कि एक ऐसे वहाँ बहुत सारे जनसंख्या जो कि हम महिलाओं की संख्या देखते हैं, महिलाओं को देख लें, चाहे जन महिलाओं की संख्या, महिलाओं की संख्या देखते हैं सबसे कम, चाहे, चाहे देख लें तो जन एस सी एस टी को देख लें, वहाँ जनसंख्या कम देखने को मिलती है। उस प्रक्रिया को जहाँ पर लोग, जहाँ पर समाज को या राज्य को संचालित एक धन, धन तंत्र मतलब धनी व्यक्तियों के द्वारा किया जाता हो, उस, उस राज्य को हम धन तंत्र प्लूटोक्रेसी कहते हैं। निरंकुश तंत्र, निरंकुश किसी प्रकार का कोई अंकुश न लगाया जा सकता हो। गुणतंत्र, गुणतंत्र मीन्स होता है जिसके अंदर योग्यता के आधार पर जो व्यक्ति जिसके अंदर जितनी योग्यता होगी उसके आधार पर पदों का आवंटन किया जाता है, उसे हम गुणतंत्र कहते हैं या योग्यता तंत्र कहते हैं। जैसे हमने कल बताया था ब्यूरोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी में क्या होता है, जैसे आई ए एस हुए, आई पी एस हुए, चाहे आई एफ एस हुए, तो वो सब क्या उन लोगों को क्या एक पद के एक योग्यता के अनुसार, ऐसा नहीं कि कोई व्यक्ति अपने जाकर कहे कि हमको आई ए एस बनना है चाहे आई पी एस बनना है, अपनी योग्यता दिखानी पड़ती है, तब वो व्यक्ति एक योग्यता के अनुसार किसी पद को वो पद का पद पर विराजमान होता है और संचालित करता है। और वृद्ध तंत्र, वृद्ध तंत्र हम उसे कहते हैं जहाँ पर कहा जाता है वृद्ध तंत्र एक, एक ऐस, कुछ ऐसी सीटें हैं, कुछ ऐसी पदें हैं जहाँ पर कि कहा जाता है एक समय के अनुसार, उम्र के अनुसार समझ और परिपक्वता आती है। परिपक्वता की वजह से जैसे कि हम एक निश्चित समय आयु निश्चित किया गया है, जैसे हम कहते हैं कि राष्ट्रपति का आयु 35 वर्ष निश्चित है और उसके बाद ही कोई व्यक्ति राष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति का पद संभाल सकता है। तो यहाँ से आगे फिर देखते हैं हम लोग कि यहाँ तक हम शासन की प्रणाली को प्रकार पढ़ लिए, क्या होता है राजतंत्र, धर्म, धर्मतंत्र और भिन्नतंत्र। तो वहीं जैसे कि संविधानवाद, गैर संविधानवाद, तो एक बात है कि जिसे कहा जाता है कि एक विधि का शासन और विधि द्वारा शासन। जैसे कहते हैं हम कि जो भारत का, जो भारत एक देश है, जो भारत, जो भारत राज्य है, ये विधि का शासन है कि विधि द्वारा शासन है, देखते हैं हम लोग।